यहां मेरे पास दो बजट Bluetooth स्पीकर और दोनों की रेंज काफी सेम सेम है ये भी एंडर 500 आता है ये भी एंडर 500 आता है इसके काफी मोडल्स आते हैं पर ये है TG157 और ये है A005 और इसका जो मोडल नंबर आता है वो 162 करके भी आता है सेम ही है ये दोनों मोडल उच्छी के connectivity में 162 आता है तो इनकी दोनों की unboxing मेंने अलगलग कर दी थी अगर आपने unboxing देखनी है तो आप मैं लिंक डिक्स्रिश्य में दे दूगा वहां से जाके देख सकते हैं पर आज हम करने वाला इन दोनों का comparison देखें कि कौन सा best Bluetooth speaker है इन दो दोनों में से क्योंकि दोनों ही same configuration के साथ आते हैं तो इसमें एक आपको charging cable मिलती है इसमें आपको charging cable के साथ आपको एक एक एक्सरी ज्यादा मिलती है यहां पर अमने बात कर लेता हूं दोनों की configuration की चोकि user manual दोनों के मेरे पास है यहां पर इस पर जो model नंबर लिखा हुआ है वो 162 लिखा हुआ है इस पर 157 लिखा हुआ बैटरी दोनों में 1200 mh के Bluetooth version दोनों में 4.2 मिलता है आपको इसमें single driver मिलता है इसमें आपको दो driver देखने को मिलते हैं इसमें आपको दे आ गया कि 5 वोट के 2 driver आपको मिलते हैं देखिए यहां पर लिखा हुआ 5 वोट के 2 driver आपको मिल जाते हैं ठीक है डिस्टैंस जो है 10 meter है और चार्जिंग 5 वोट की है अगर मैं आपको 162 की दिख configuration आपको मिलती है बिल्कुल exact same configuration आपको मिलती है इसमें 1200 mhk at distance 9 meter है यह देख सकते है आप wireless version 4.2 है driver speaker driver भी same है ठीक है weight का फ़रग है unit weight का फ़रग है charging time 3-4 गंट है यह charging वोट 5 वोट है मतलब सारी चीज़ें सेम सेम यहां पर आपको देखने को मिल जाती है दोनों के अंदर पर एक major difference जो है कि यह बिलता है एक बड़ यह थाई Crown colorsesta the same model आका मिलता है श्ली सिंगल से स्पीकर आता है इस cocoa both a paper और फ़रेंस में आपको बड़ी ledगी देखने को मिलती है इसमें आपको छोटी ledगीदेखने को मिलती है ठीक है मिज़ेंकों पर करूं तो ऊपर से दोनों ल शेप में आता है उपस ऐसा डिजाइन है दोनों का build quality दोनों की अच्छी है यह weight में ज्यादा है क्योंकि इसमें दो speakers और बड़ा भी है यह weight में हलका है नीचे आपको दोनों में ही रसी दी गई है strips दी गई है जिसे आप इनको लटका सकते है build quality दोनों की ही अच्छी है इसके लाव अगर आप फंक्शनेटिबिलिटी की बात करो तो यहाँ पर आपको इसके इसमें एक सबसे अच्छा फीचर 157 में यह है कि इसमें आपको मोड मिलते हैं इसके लेडी में यह लेडी है यह मोड है FM Bluetooth Radio चीक है जो भी अब इसमें वेलेबल को चला सकते हैं यहाँ पे आपको charging slot मिलता है ौक मिलती है USB मिलता है micro SD card मिलता है बट यहाँ पर आपको एक चीज नहीं मिलती है यहाँ पर आपको ओक्स को उप्शन नहीं मिलता है THIS Speaker में तो इस Speaker में दो आपको टीसरा इसमें आपको इसकी जो LED उसमें सिर्फ एक ही मोड़ मिलता है नावा कोई मोड नहीं मिलता है तो जलिए दोनों को एक बास बास टार्ट कर लेता हैं अंग देखते हैं कैसा क्या लॉकिंग में डिफरेंस आता है भूटूस नाउट तो देखिए ये इसका LED एक तो इसका LED भी कम हैं इसमें सिर्फ दो यह एको देखने को रोने को देखने मिलते हैं एक ये दूसरे ही इसमें अगर मोर की बात करो तो इसमें आपको काफ़ी सारे मोर मिल जाते हैं तो मेरे को यह सबसे अच्छी बात लगी है यहां पर तो मोर्स काफी अच्छी इसमें देखने को मिल जाते हैं एक बार इनको लाइट ओफ करके भी दिखा देता हूं आपको दोनों स्पीकर्स को तो मैं कर देता हूं यहां से लाइट ओफ देखिए अभी जो LED में डिफरेंस आपको दिखेगा यह LED बहुत बड़ी है और बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है इसके मुकाबले तो ओविसी बात है यहां पर देखने को मिलेगा आपको एक मेजर डिफरेंस जो यहां पर है वो LED का अब बात करते हैं इन दोनों की आवाज की यह सिंगल है यह डबल है तो ओविसी बात है इसमें ज्यादा वॉल्यूम होनी चीए बट देखेंगे दोनों को प्ले करके मैं एक बाद कनेक्ट क रख रहा हूं ताकि प्रोपर वोल्यूम आए तो इस पहले हम इसमें प्ले करेंगे एंड यह मैंने प्ले किया अब फुल वोल्यूम पर चला कर देखने इसको यह फुल है मैं शिप्ट कर रहा हूं अब इसके तरह यह इसके तरफ आगया मैं अब इसके वोल्यूम फुल कर देखता हूं अभी यहां से मैं से शिप्ट कर अए पूर वोल्यूम मैं से शिप्ट कर रहा हूं वेजू मैं से शिप्ट कर रहा हूं तो विदाउट वेसिंग एनी टाइम मैं इसका कॉन्कुलूजिन बता जाता हूं मतलब में को बहुत ज्यादा हिरानी होती है कि जब है न चोड़े स्पीकर बड़े स्पीकर के में कबले ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं तो डेफिनेटली यहां पर आपको बेस अच्छा मिलता है वोल्यूम क्वालिटी अच्छी मिलती है और वोल्यूम भी अच्छी मिलती है आपको 157 के मुकाबले इसमें दो स्पीकर होने के बावजूद आपको बेस इससे कम मिल रहे है वोल्यूम क्वालिटी इससे कम मिल रही होती क्योंकि इन्होंने led दिया अच्छे वाली तो इसी विजए से इसने उन्हें एक speaker के साथ यहां पर compromise किया हुआ है तो basically एक conclusion मैं आपको बता देता हूं वह over and all जितना भी मैंने देखा है समझा है build quality तो उनों की same है pricing दोनों की around round same है features में इसमें आपको ox नहीं मिलती है इसमें आपको LED में morts नहीं मिलते हैं इसमें आपको LED बहुत अच्छी मिल जाती है बहुत अच्छी quality मिलती है और designer मिलती है इसके इलावा इसका जो shape है वो थोड़ा में से मिलती है connectivity दोनों में से मिलती है बाकी Bluetooth profile दोनों में सेम है सारी चीजी सेम है जो major difference है volume अगर आपको चाहिए तो आप यही prefer कीजिएगा यही लीजिएगा इसकी बज़ेंगे आपको design के साथ volume चीए तो फिर design के लिए तो भाई यही better देगो मतलब जबरदस लगता है इसके आगे design के मामले में तो आप देख सकते हो इसकी LED तो देखी नहीं रही है light में इसकी तो देखिए यार मतलब LED के मामले में तो जबरदस लगता है but volume अगर आपको prefer करनी है तो यह कीजिएगा base भी काफी अच्छा है मैंने पिछली वीडियो बनाई थी उसमें में इतना खास basis का नहीं लगा था बट अभी comparison कर रहा हूं तो पता चल रहा है कि हाँ इनके मुकाबले इसमें काफी अच्छा भी इस है और काफी अच्छी quality है इसकी तो यह budget speaker में मेरे इसाब से इससे अच्छा कुछ आ नहीं सकता तो I think so की budget speaker में even of the best आप कह सकते इसको so काफी अच्छा speaker मेरे को लगा so यह थी आज की video और comment करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसे लगी और कौन सा आपके हिसाब से ज्यादा अच्छा है और मेरे को बहुत सारी comments भी आये थे कि QX3 का भी आप वो करो review करो बट अभी sir lockdown है तो उसकी वज़े से जो मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मेरे पास available नहीं है वो unit मेरे को बंगानी पड़ेगी तो अभी वो है ही नहीं available जैसे lockdown खुलता है मेरे पास unit आएगी मैं उसका review भी जरूर करूँगा so bye bye take care see you in the next video comment जरूर करना like कर देना comment कर देना share कर देना bye bye take care